तो हेलो मेरे यारों, मेरे शेरों, कैसे हो सब ना। तो हमारे इस सुप्रीम सिस्टम के इस न्यू एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं कि हमें मिलिट्री कैंप दिखाया जाता है बिल्लू सिटी का, जहां पे उसके बाहर फेंग खड़ा होकर अपने एक पावरफुल अटैक को रेडी कर रहा होता है, जो कि एक बीम अटैक होता है जो सीधे जाकर मिलिट्री कैंप में लगता है, जिससे काफ़ी सारे बंदे मर जाते हैं और वहाँ पे ज़मीन भी टूट जाती है और बहुत ही खतरनाक धमाका होता है। और सुप्रीम सिस्टम बोलता है congratulation to player Zhao Feng, आपको 24 लाख पॉइंट्स मिलते हैं इस किलिंग इस किलिंग के लिए। और फिर हम देखते हैं फेंग उन पॉइंट्स का उपयोग करके तुरंत ही अपना लेवल अप कर लेता है और फाइव स्टार ग्रैंड मास्टर में अपडेट हो जाता है। हमारा हीरो इतनी जल्दी जल्दी लेवल अप इसलिए कर पा रहा है क्योंकि इस मांगे का नाम ही है supreme system and the majestic level up. फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि फेंग हमारा एक बॉक्स को देख रहा होता है जिसमें लिखा होता है ब्लिंड मैजिक स्किल बॉक्स। फिर हमारा फेंग कहता है कि क्या ब्लाइंड मैजिक स्किल बॉक्स, इससे क्या होगा, क्या मैं इससे जादू सीख सकता हूँ। फिर हम देखते हैं सुप्रीम सिस्टम बताता है कि जब आप इसे पूरी तरह से सीख लेंगे तो आप कई तरह की जादुओं को सीख पाओगे। फिर हम देखते हैं फेंग ये सुनकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है और खुशी के मारे नाचते हुए कहता है तो मैं तो ऐसे करके अनलिमिटेड जादू जादू के आर्ट्स को, स्किल्स को सीख सकता हूँ। फिर हम देखते हैं फेंग एक खुशी से एक और बॉक्स को ओपन करता है और कहता है टैप करते हुए ओपन। फिर हमें दिखाया जाता है कि उस बॉक्स के अंदर से एक बुक निकलती है जो कि पर्पल कलर में चमक रही होती है और उसमें लिखा होता है वेब लाइक स्टेबल स्टेप्स, मतलब कि वेब स्टेप्स। फिर हम देखते हैं उसके बारे में हमें जानकारी दी जाती है कि ये जो वेब स्टेप है, बुक है, इसे स्पेशल्स परियों को नहाते हुए चुपके से देखने के लिए ही बनाया गया था, जो कि हमें दिखाया जाता है साफ-साफ। फिर हम देखते हैं फेंग उस बुक को रखते हुए कहता है ये तो बहुत ही बढ़िया है, मुझे इसे अभी सीखना है। फिर हम देखते हैं कि सुप्रीम सिस्टम उसके ब्रेन में ये सब कुछ अपलोड कर देता है और फेंग के चारों ओर कुछ लेटर्स उड़ रहे होते हैं और उसके बॉडी में एब्जॉर्ब हो रहे होते हैं। फिर हम देखते हैं फेंग बहुत ही स्पीड से उस वेब स्टेप का उपयोग करके रनिंग कर रहा होता है और वो कहता है हाँ मुझे अब बाहर जाके इसे टेस्ट करना चाहिए कि ये कितना बढ़िया है। फिर हम देखते हैं कि कई सारे मिलिट्री कैंप के बंदे वहीं पर लेटे हुए होते हैं, मतलब उन्हें बुरी तरह से कूटा गया होता है, जो कोई और नहीं फैंग ने बहुत ही तेज़ी से किया होता है। और फैंग कहता है कि दौड़ते हुए ये तो बहुत ही कमाल का है। फिर हम देखते हैं फैंग उस कैंप के अंदर घुस चुका होता है और उसके सामने कमांडर खड़ा होता है और वो कमांडर सबका लीडर खड़ा होता है पेई, और पेई कहता है सिटी गार्ड को मारने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई बास्टर्ड, तुम आज नहीं बचोगे। फिर हम देखते हैं वहाँ के सारे सैनिक चिल्लाकर कह रहे होते हैं कि हाँ मिस्टर पेई इसे मार डालो, ये लड़का बहुत ही बुरा है, इसे मार डालो, यह अब बचेगा नहीं। तभी एक बंदा चिल्ला के कहता है हाँ इसकी इसकी हालत तो देखो, ये तो पहले से ही मिस्टर पेई को देखकर कांप रहा है। फिर हम देखते हैं कि फैंग खुशी के मारे वो सब कांप रहा होता है और कहता है इतने सारे मुफ्त के एक्सपीरियंस पॉइंट, मुझे तो ये सारे चाहिए। फिर हम देखते हैं कमांडर और अपन चिल्लाकर तलवार दिखाते हुए कहता है कि लड़के तू आज नहीं बचेगा, बच नहीं सकता है मुझसे। फिर हम देखते हैं फैंग उन्हें शांति से देखते हुए कहता है मैं नहीं बचूंगा, तुम नहीं बचोगे, ये तुम्हारे लिए परेशानी की बात होगी। यह सुनकर हम देखते हैं वो कमांडर हंसने लगता है और हंसते हुए कहता है देख लो इस पागल को, ये तुमने तुम लोगों ने सुना इसने क्या कहा, जाओ इसे पकड़ लो। फिर हम देखते हैं कि सभी बंदे फैंग की ओर पकड़ने के लिए, फैंग को पकड़ने के लिए टूट पड़ते हैं यस सर कह के। फिर हम देखते हैं फैंग अपना गोल्डन लायन रोरिंग टेक्निक को एक करता है, जिससे एक बहुत ही कस के रोरिंग साउंड निकलती है और एक ब्लास्ट होता है, जिससे सारे बंदे देखते हैं घायल हो चुके होते हैं और कमांडर को कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है, वो अपने घोड़े पर बैठ के शांति से देख रहा होता है। फिर हम देखते हैं अगले सीन में फैंग एंग हंसते हुए कहता है कि क्या हुआ, बस इतना ही ही है तुम्हारे पास, मुझे तो और भी फाइट्स करने हैं। फिर हम देखते हैं ये सुनकर फिर कमांडर हैरान होता है और कहता है कि सीट ऐसे कैसे हो सकता है। फिर हम देखते हैं कमांडर अपने तीरंदाजों से कहता है कि अटैक करो उस पर अपने तीरों से। फिर हम देखते हैं अगले सीन में कि फैंग की ओर बहुत सारे तीर बढ़ रहे होते हैं, जिन्हें देखकर फैंग हंसता है और कहता है कि वेब स्टेप। और ये कहकर हम देखते हैं फैंग आराम से लेटते हुए, नाचते हुए, पतली कमरिया वाली डांस करते हुए उन सभी तीरों से बचकर निकल रहा होता है और फैंग को आलस भी आ रहा होता है। फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि कमांडर हैरान होता है कि फैंग पर ए फैंग को एक भी तीर नहीं लगी होती है और फैंग कमांडर कहता है ये तो बहुत ही फास्ट था। फिर हम देखते हैं कि कमांडर एक फ़नी तरीके से फैंग को इधर उधर घूम कर देखने लगता है कि कहाँ गया ये, कहाँ गया, हमें मिल नहीं रहा है। फिर हम देखते हैं कि कमांडर के टकले पे अचानक से एक तीर आके पड़ता है, जिसे जिससे कमांडर बहुत ही गुस्सा हो जाता है और कहता है कि किसकी हिम्मत हुई मुझे तीर मारने की, और उसके टकले से झरना फूट रहा होता है। उसके सैनिक कहते हैं कि हमें नहीं पता कमांडर। फिर हम देखते हैं कि फैंग उस बिल्डिंग के वो जो कमा जो मिलिट्री कैंप एरिया होता है उसके बाउंड्री पे लेटा होता है और कहता है कि फुल्लिस मूर्ख, तुम कहाँ देख रहे हो, मैं तो तुम्हारे सामने लेटा हूँ। फिर हम देखते हैं कमांडर चिल्ला के कहता है you bastard son of bitch, मैं तुझे मार डालूँगा आज। फिर हम देखते हैं वो कमांडर आदेश दे देता है कि उस पर तीरों की बारिश कर दो। हम देखते हैं सभी सैनिक अपने तीर को लेकर तन जाते हैं और फिर हम देखते हैं फैंग कहता है यह सब बहुत हो गया, अब ये मेरी बारी है। फिर हम देखते हैं फैंग बहुत ही फास्टली तरीके से वेब स्टेप का प्रयोग करके उन सभी तीरों को अपने पास जमा कर रहा होता है। और फिर हम देखते हैं फैंग उन तीरों को जमा कर कर एक बॉल बना देता है और कहता है कि ये हो गया, इसे लो, अब इसे संभालो, ये तुम्हारा तोहफा है। फिर हम देखते हैं कि वह सारे तीर वो वापस से फैंग की ओर उन सभी सैनिकों की ओर उड़कर आ रहा होता है, जिसे देखकर वह सैनिक डर जाते हैं और कहते हैं ये तो सच में सच में हो रहा है, ये तो नहीं हो सकता, ये तो रियल नहीं है, जल्दी भागो यहाँ से। फिर हम देखते हैं फैंग मुस्कुरा रहा होता है और कहता है कि अब तुम सब तो गए। फिर हम देखते हैं अगले सीन में कि सभी सैनिकों को वह तीरें लग रहे होते हैं और वे सभी सैनिक अपने माथे को बचाकर तो कोई की क्या कैप्टन कैप्टन हेल्प हेल्प कहकर भाग रहा होता है। फिर हम देखते हैं यह सब कुछ देखकर और उस कैम उस कैप्टन की शक्ल को देखकर लग रहा होता है जैसे इसने सस्ते नशे किए हों। और फिर कैप्टन कहता है कि इसकी पावर देख के लगता है ये कम से कम फाइव स्टार ग्रैंड मास्टर तो ज़रूर होगा, लेकिन मैं एक सेवन स्टार ग्रैंड मास्टर हूँ, मुझे मैं इससे हार नहीं सकता हूँ। फिर देखते हैं ये कहकर वो कमांडर बहुत ही तेज़ी से फैंग की ओर अटैक करने के लिए अपने घोड़े से बढ़ जाता है और बढ़ते हुए कहता है कि मरने के लिए तैयार हो जा। और हम देखते हैं फैंग उसके सामने खड़ा होता है और वो कमांडर फैंग के ऊपर अपने भाले से अटैक कर देता है। फिर हम देखते हैं फैंग उस अटैक से बचते हुए और वहाँ से भागते हुए कहता है कि अगर तुम मुझे पकड़ सकते हो तो पकड़ के दिखाओ। फिर हम देखते हैं फैंग बहुत तेज़ी से भाग रहा होता है और भागते हुए फैंग कहता है कि मुझे।
मुझे इस बास्टर को हराने के लिए सबसे पहले सिटी के गार्ड्स को मारकर पॉइंट्स जमा करके खुद के लेवल अप को करना होगा। फिर हम देखते हैं कमांडर उसके पीछे अपने घोड़े पर दौड़ रहा होता है और कहता है कि डोंट रन, भागो मत, मुझसे फाइट करो। फिर हम देखते हैं कि वो सिटी गार्ड्स अभी अभी मार खा के उठ ही रहे होते हैं किसी तरह से। एक सिटी गार्ड पीछे देखते हुए कहता है सीट, वह हमारी ओर आ रहा है, हमें मारेगा वो फिर से, जल्दी भागो। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहाँ पे ख़त्म होता है। Like subscribe.